हेलो फ्रेंड्स आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पर स्वागत हैं आज हम वीडियो में सिस्टम ऑफ ड्रग मेजरमेंट टॉपिक को पढ़ेंगे यह टॉपिक नर्सिंग फांडिशन सब्जर्क का ड्रग अड्मिस्टेशन वाली उनिट का भाग है तो आएए देखते सिस्टम ड्रग मेजरमेंट में डिफरेंट सिस्टम अभेलेबल ड्रग मेजरमेंट के डिफरेंट सिस्टम में जो हम पेशेंट को ड्रग देते समय यूज करते हैं फास्ट इसमें मैट्रिक सिस्टम नमबर सेकेंड हाउस होल्ड सिस्टम नमबर थर्ड एपोती केरी तो इस चार सिस्टम में इनके तुरू हम ड्रग अड्मिस्टेशन के समय मेजरमेंट करते हैं तो आई ये फिर्स्ट सिस्टम दिखते हैं मैट्रिक सिस्टम इन दिस सिस्टम मैट्रिक सिस्टम मैट्रिक सिस्टम मैट्रिक सिस्टम में उसमें हम मैटिक यूनिट्स जो मिली ग्राम, मिली लीटर, लीटर का यूज करते हैं जो जर्नली अपन इस समय यूज करते हैं पेशेंट को मैडिकेशन देते समय नमबर सेकेंड है हाउसोल्ड सिस्टम आउसोल्ड मेजर्सं क्लूड ड्रॉप्स, टेबल उस पूरन, कप्स पॉर मेजरिंग मेडिकेशन हाउसोल्ड में €्स टेबben, टेबल इसपूरन, टेबल स्पूरन, कप्स को यूज करते थे इसका मुख्य डिस एड़बानटेज है their disadvantage is their inaccuracy household system का मुख्य disadvantage है कि हम इसमें ठीक से medication को नाप नहीं सकते कभी इसमें हम ज़ाद medication को measure करते हैं कभी कम करते हैं household utensils such as teaspoon and cups are varies in size household system में जो हम spoon, table spoon table, tea spoon लेंगे वो different size को होता है इस कारिस में accuracy का measure नहीं कर सकते number third system में apothecary system it is older system the basic unit of weight is apothecary system is grain and the basic unit of volume is the minimum apothecary system बहुत पुराना सिस्टम है जिसमें हम बेट को grain के through measure करते हैं और volume के minimum के through the other units of weight बेट को हम इसके सासर dram, ounce और pound में measure करते हैं तो आपोटेरिक के सिस्टम बहुत पुराना सिस्टम है जिसमें हम ग्रेंज, ड्रम, आउंस, आउंस, पाइंट, डिफरेंट यूनिट का मेजर करते हैं नमबर फोर है, solutions solutions is a given mass of solid substance dissolve in a non-volume volume of fluid और a given volume of liquid dissolve in a non-volume of another fluids, solutions means जब हम किसी solid mass को किसी solution में dissolve करते हैं तो यह वो complete solution तियर होता है, दूसरा यह दिक किसी flood को हम दूसरे flood में dissolve करते हैं तो वो एक solution तियार होता है, medication का for example 10% solution is, कोई 10% solution वो 10 gram of solid dissolve in 100 ml of solutions 100 ml solution में हमने 10 gram solid को dissolve किया तो वो 10% solution कहलाता है तो फ्रेंड्स यह थे डिफ्रेंट measurement system जिसमें हमने पढ़े थे matrix system, household system, apothecary system and solutions जिसमें matrix system commonly used है during the drug administration फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको कैसे लगा इसके लिए अपने लाइक कमेंट्स जरूर बीजिएगा इसके साथ साथ जन्हों ने अभी तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब ने के प्लीज सब्सक्राइब इस चैनल पूर मोर गैट टेटेल अवाट डिफ्रेंट नर गूसिन आन्सरी जान्सरी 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 जान्सर